हेलो एंड वेलकम दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। मैं हूं निदा और आज हम बात करने वाले हैं घर में प्रेग्नेंसी टेस्ट करने के बारे में। तो जैसे ही किसी भी लेडी के पीरियड्स मिस हो जाते हैं, वो सबसे पहले उसको यही होता है कि कहीं मैं pregnant तो नहीं हूँ। तो हर लेडी जल्द से जल्द जानना चाहती है कि क्या वो pregnant हैं या फिर नहीं है। तो आप प्रेगनेंसी घर में कैसे test कर सकते हैं, मैंने और काफ़ी वीडियोस बनाई हुई हैं, आपको आसानी से आप घर में कब प्रेगनेंसी टेस्ट करना चाहिए और कैसे करना चाहिए। तो आप जैसे कि अभी मेरे पास देख पा रहे हैं, मैंने दो यूरिन सैंपल लिए हुए हैं, एक जो pregnant लेडी है, एक जो pregnant नहीं है। और हम आज test करने वाले हैं garlic यानी कि लहसुन से। लहसुन से आप घर में प्रेगनेंसी टेस्ट कर सकते हैं। लहसुन हर किसी के घर में मिल जाएगा, तो आप आसानी से इससे प्रेगनेंसी टेस्ट कर सकते हैं। देखिए, पहले मैं आपको बता दूं, जब आपके period Miss हो जाएं तो आपको यह test कम से कम वन वीक के बाद करना है, क्योंकि शुरू शुरुआती दिनों में आपका जो यूरिन है उसमें एचसीजी का लेवल बहुत ज़्यादा कम होता है, जिसकी वजह से आपका test negative आ सकता है और आपको पता नहीं चलेगा कि आप pregnant हैं या फिर नहीं हैं। इसके अलावा मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहूँगी कि अगर आपके period Miss हो गए हैं तो प्रेगनेंसी के अलावा और भी बहुत सारे कारण होते हैं जिसकी वजह से आपके period डेट टाइम पर नहीं आती है। तो वो जानना भी आपके लिए ज़रूरी है, क्योंकि बहुत सी लेडीज़ को लगता है कि हम pregnant तो नहीं हैं, लेकिन फिर भी period Miss हो गए हैं, तो क्या कारण हो सकता है। तो मैं आपको थोड़े से वो कारण पहले बता देती हूँ ताकि आपको ये पता चल जाए कि आपके period क्यों मिस हुए हैं। तो इसके अलावा प्रेगनेंसी के अलावा और कारण हो सकता है आपका पीसीओडी की प्रॉब्लम हो, यानी कि polycystic ovary डिजीज़। इसमें क्या होता है, आपकी ओवरी में छोटी-छोटी सिस्ट बन जाती हैं, जिसकी वजह से आपके period एक महीना, दो महीना, तीन महीना लेट हो जाते हैं। इसके अलावा अगर आपको थायराइड की प्रॉब्लम है तब भी आपके period टाइम पर नहीं आते हैं। इसके अलावा अगर आपने बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लिया है तब भी आपके period टाइम पर नहीं आएंगे। इसके अलावा अगर आप ब्रेस्ट फीडिंग करा रही हैं, यानी कि अपने बच्चे को दूध पिलाती हैं, तो भी आपकी period साइकिल में प्रॉब्लम हो जाती है, इरेगुलर पीरियड्स हो जाते हैं। इसके अलावा अगर आपको वेट गेन किया है या आपका वेट लॉस हुआ है बहुत ज़्यादा अचानक से, आपका हीमोग्लोबिन कम है, तो इस वजह से भी आपके period साइकिल में गड़बड़ हो जाती है। तो ये एक और भी कारण है, सिर्फ प्रेगनेंसी ही period ना आने का कारण, सिर्फ प्रेगनेंसी के अलावा ये सारे कारण भी आपके हो सकते हैं। तो आपको ध्यान देना है कि आपका किस वजह से period Miss हुआ है। तो आपको test करने से पहले ये चीज़ें जानना बेहद ज़रूरी है। अब मैं आपको बता देती हूँ ये test आपको कब करना है। ये test आपको करना है period Miss होने के वन वीक के बाद। इस test को करने के लिए आपको क्या चाहिए, आपको चाहिए मॉर्निंग यूरिन सैंपल, जो कि मैंने लिया हुआ है। मॉर्निंग यूरिन सैंपल का मतलब है जो यूरिन आप morning first morning urine pass out करती हैं, उसी यूरिन को आपको यूज़ करना है। आपको किसी भी बाउल में, किसी साफ बाउल में जिसमें पानी ना हो, उसमें अपना यूरिन ले लेना है।
और हमें लेना है garlic. Garlic को आपको छील लेना है, मतलब इसका जो छिलका है वो उतार देना है इसको, और उसके बाद हमें test करना है। अब test कैसे करना है देख देखिए, ये जैसे कि मेरे पास है एक garlic का ये ये मैंने लिया हुआ है, ये हम इसमें डाल देते हैं जो pregnant नहीं है। देखिए इसमें कोई भी चेंजेस इसमें नहीं आए हैं क्योंकि ये pregnant नहीं है, इसके जो यूरिन है उसमें एचसीजी नहीं है। अब देखिए हम इसमें डालते हैं ये वाला garlic, ये देखिए आप देख पा रहे हैं इसमें कोई चेंजेस नहीं आए हैं, लेकिन इसमें देखिए ये देखिए अभी इसको हम दो मिनट में देखेंगे, इसमें हल्के से बबल्स आपको दिखाई दे सकते हैं क्योंकि इसमें एचसीजी का लेवल है, ये pregnant है। तो प्रेगनेंसी में आपको ये सब दिखाई देगा अगर आप pregnant हैं। ये देखिए इसमें कोई चेंजेस नहीं है। ये देखिए इसमें क्या हुआ है, ये जो इसमें आप देख सकते हैं जो pregnant नहीं है इसमें कोई चेंजेस नहीं आए हैं, लेकिन जो pregnant है उसमें ये इसका जो कलर है हल्का सा इसका कलर चेंज होना शुरू हो गया है। ये देखिए इस पे येलो कलर इसमें आना शुरू हो गया है और इसमें ये बिल्कुल वैसा का वैसा ही है जैसा वाइट था। इसमें देखिए ये चेंज आपको दिखाई देगा अगर आप garlic से pregnancy test करती हैं। अगर आप pregnant हैं तो ये इसका कलर थोड़ा चेंज आपको दिखाई देगा, तो उससे आप पता कर सकती हैं आप pregnant हैं। इसके अलावा आप कंफर्मेशन के लिए आप मार्केट में फिफ्टी रुपीज़ की किट आती है, आप किट को ला करके pregnancy test अपना कर सकती हैं। उम्मीद करती हूँ आप सभी को ये वीडियो समझ आई होगी और पसंद आ गई होगी। इसके अलावा आप कुछ भी पूछना चाहें आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकती हैं। Thank you so much.